पार्टी की संसदिये बोर्ड की बैठक आदर्निय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के उपस्तिती में और सभी संसदिये बोर्ड के सदस्यों के बीच में हमारी आज बैठक हुई और हम सब लोग जानते हैं कि 15 जून को राष्ट्रपती के चुनाओं की अधिसूशना जारी हुई थी और उसी समय ये अधिकृत किया गया था पार्टी की ओर से कि हमारे वरिश नेता भारत के रक्षा मंत्री शी राजनाज सिंग जी और मैं पार्टी के अधिक्ष के रूप में विभिन घटक दलों से और हमारे जो यूपिये के पार्टियां हैं उनके नेता उनके साथ हम बातचीत करें और बातचीत करके राष्ट्रपती के चुनाओं के लिए सर्वसमत्ती बनाते हुए हम आगे बढ़ें हमारे आजर्णिय राजनाजी ने यूपिये के घटक दलों के नेताओं के साथ बातचीत की कुछ के साथ उन्होंने बातचीत की कुछ के साथ हमने बातचीत की बातचीत का दौर चलता रहा लेकिन कोई सर्वसमत्ती पर आने की बात हो नहीं पाई और नामों के चर्चा के बारे में भी कोई सरसमती नहीं हो पाई और आज हम जानते हैं कि UPA ने अपना राष्ट्रपती का प्रत्याशी घोशित कर दिया है इसलिए आज की बैठक में हम सब लोग जो संसदिय बोर्ड के सदस से थे सब इस मत के आए कि भारतिय जनता पार्टी एंडिये अपने सभी घटक दलों के साथ बातचीत करते हुए हम राष्ट्रपती चुनाओ के में अपना प्रत्याशी घोशित करें क्योंकि UPA ने घोशित कर दिया हम चाहते थे कि सरसमती से कैंडिडेट आए क्योंकि राष्ट्रपती का चुनाओ सरसमती से होता है तो अच्छा रहता है तेकिन इस प्रकार का उन्होंने जब कैंडिडेट घोशित कर दिया तो हम लोग उन्हें आज बैठक में हमारे अपने NDA के घटक के लोगों के साथ बातचीत करते हुए और लगभग 20 नामों पर हमारे हां लंबे दौर की चर्चा हुई और चर्चा में सब लोगों के साथ बातचीत करते हुए एक सरसमती इस बात पर बनी कि सभी नामों पर चर्चा हुई विस्तरिच चर्चा हुई लेकिन कुल मिला करके ये बात सामने आई कि हमें प्रत्याशी के रूप में कोई पूर्व से ढूनना चाहिए भारत के पूर्वी क्षेत्र से ढूनना चाहिए और हो सके और हमारा प्रयास महिला को हमको स्थान देना चाहिए और आज तक कोई आदिवासी ट्राइबल प्रत्याशी राष्ट्रपती के रूप में नहीं आया है इसलिए हमें ट्राइबल पर और पहली वार कोई ट्राइबल को अंडिये के तरफ से हम कैंडिडेट बना सकेंगे इसलिए श्रीमती द्रावपदी मुर्मू इनको राष्ट्रपती का प्रत्याशी घोशित किया गया है एंडिये की तरफ से और हम सब जानते हैं कि श्रीमती द्रावपदी मुर्मू जैसे राधा कृष्णन जी शिक्षा से जुड़े हुए थे सरपली राधा कृष्णन राष्ट्रपती के रूप में उसी प्रकार द्रावपदी जी का भी जीवन अजीवन शिक्षा से जुड़ा रहा और वो टीचर के रूप में, शिक्षक के रूप में उन्होंने अपना जीवन प्रारंब किया, बाद में वो काउंसिलर भी बनी और वाइस चेर पैरसन रायरंगपूर की बनी और उसके बाद उन्होंने एक लंबा अर्षा विधायक के रूप में देखा, और विधायक के रूप में, वो मंत्री बनने का भी इनको सभागि मिला। उन्होंने नीलकंट अवार्ड फॉर बेस्ट MLA 2007 का वो अभी उन्होंने अरजित किया उनको मिला और बाद में वो 2015 से लेकर 2021 तक जारखंट स्टेट की गवर्नर रही तो इस तरीके से उनका राजनितिक जीवन रहा है एक बहुत ही समवेदनशील महला नित्री जिन्होंने शिक्षा से अपने आपको जोड़ करके जीवन में आगे बढ़े और जो जो जिम्मेवारिया उनको दी गई उन्होंने बहुत उत्तम तरीके से उसको निभाया है इसलिए NDA ने और NDA के सभी घड़क दलों के साथ बातचीत होते हुए आज संसतिया बोर्ड ने श्रीमती द्रौपदी मुर्मू को अपना राश्ट्रपती के कैंडिडेट के रूप में घोशित किया है बाकी जाने है